नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को हार्दिक बधाई चंद्रयान 3 के सक्सेसफुली लैंडिंग के लिए। तो बीइंग अ इंडियन और एक भारतीय होने के नाते आज बड़ा गर्व महसूस हो रहा है कि हम लोग उस पृथ्वी के पहले देश हैं जो दक्षिणी ध्रुव पे अपने चंद्रयान 3 को पहुंचाने में कामयाब रहे हैं। तो आप सभी को कोटि-कोटि बधाई। और चूंकि चंद्रयान 3 एक ऐसा जीवंत और ज्वलंत मुद्दा है जिससे पेपर में क्वेश्चन ना बने ऐसा हो ही नहीं सकता। तो आपने लैंडिंग वगैरह सब देख ली, लेकिन आपको भी एहसास होगा, मुझे भी ये विश्वास है कि इन क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा। तो चंद्रयान 3 के ऊपर बेस्ट 35 एमसीक्यू आज हम लोग करने जा रहे हैं। तो सब लोग रेडी हैं? एक बार भारत माता की जय का नारा लगाइए और तुरंत शुरुआत कर देते हैं इसकी। इस क्लास की टोटल पीडीएफ आपको अड्डा के ऐप से मिलेंगी। अड्डा के ऐप को डाउनलोड करने के लिए ऐप की लिंक चैट बॉक्स में लगी हुई है। तो कोशिश करते हैं ऐप की लिंक को चैट बॉक्स में से करने की कि भैया वहां से डाउनलोड कर लें और शुरुआत करते हैं। तो जय हिंद, जय भारत। हर क्वेश्चन बहुत ध्यान से आंसर करिएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने आने जा रहा है। ये मेरा फेवरेट शायरी हमेशा का रहा है, तो मुझे तो ये बहुत अच्छा लगता है जब भी कोई एग्जाम नजदीक आता है और ये शायरी आती है। चलेगा, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे चंद्रयान 3 से रिलेटेड और तिरंगा सामने है तो पहले सैल्यूट किया जाएगा। अब उसके बाद आते हैं चंद्रयान 3। सब लोग रेडी हो? चलिए सर पहला क्वेश्चन लाइए। Chandrayaan 3 most important 10 minute show MCQ है, 10 मिनट शो का पहला क्वेश्चन आपके इसमें। चंद्रयान मिशन 3 को कब लॉन्च किया गया था? सोच समझ के आंसर दीजिएगा। हर प्रश्न का जवाब बहुत ही महत्वपूर्ण बनने वाला है। बताइए चंद्रयान 3 मिशन को कब? सर इसे लॉन्च किया गया था 14 जुलाई 2023 को। हर प्रश्न को याद करने की कोशिश करिएगा, ठीक है ना। ये आपका उस दिन लॉन्चिंग वाला सीन। अगला, चंद्रयान 3 को किस रॉकेट की सहायता से लॉन्च किया गया था? इसके नाम में कई लोग कंफ्यूज हैं और मैं आपको बता दूं इसरो के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा आपको यही आंसर मिलेगा, ठीक है ना। जीएसएलवी मार्क 3। पिछली बार एक स्टूडेंट कह रहे नहीं नहीं नहीं, अरे ऐसे कैसे नहीं। अगला क्वेश्चन जीएसएलवी मार्क 3। अगला, चंद्रयान 3 को किस अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था? बताइए किस अंतरिक्ष केंद्र से? आपके लिए जरूरी बन रहा है इन प्रश्नों को जानना। ए ऑप्शन सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। अगला, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र निम्न में से किस राज्य में है? बताइए बताइए, सोचिए सोचिए, अच्छे से सोचिए और आंसर करिए। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र आंध्र प्रदेश में है सर, आंध्र प्रदेश। अगला, ये आपके सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा, ठीक है ना, श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश, पुलिकेट झील के किनारे है। चंद्रयान 3 अभियान भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन था? दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवां? सर 3 नाम में लगा है तो हम लोग क्यों इसको पांचवां कहें, तीसरा मिशन है। अगला, निम्न में से कौन चंद्रयान 3 अभियान का हिस्सा नहीं होगा? लैंडर हिस्सा नहीं है, रोवर नहीं है, ऑर्बिटर नहीं है या आपके प्रोपोल्शन मॉड्यूल नहीं है। सर ऑर्बिटर इस बार का हिस्सा नहीं है, लैंडर, रोवर और प्रोपोल्शन मॉड्यूल ये हैं। अगला पॉइंट, चंद्रयान 2 और चंद्रयान 3 में क्या अंतर है, यह बात जरा सा ध्यान दे दीजिएगा। चंद्रयान 2 में लैंडर, रोवर और ऑर्बिटर था, जबकि चंद्रयान 3 में ऑर्बिटर के बजाय जो स्वदेशी प्रोपोल्शन मॉड्यूल है। आपको मैं बताऊं, चंद्रयान 2 में एक कैमरा लगा था, जबकि चंद्रयान 3 में दो कैमरे लगे हैं। चंद्रयान 2 में एक सोलर पैनल लगा था, जबकि इसके चारों तरफ सोलर पैनल लगे हुए थे, चारों तरफ सोलर पैनल लगे हुए थे। चंद्रयान 3 में कोई एंटीना नहीं था 2 में, जबकि चंद्रयान 3 में टीटीसी एंटीना लगा हुआ है। ऐसे कई अंतर हैं चंद्रयान 2 और चंद्रयान 3 में, ठीक है। मिशन चंद्रयान 3 के लैंडर का नाम क्या है? अभी आपको याद होगा, ये भूलना बहुत तेजी से शुरू होगा। लैंडर का नाम है सर विक्रम, ठीक है ना, लैंडर का नाम है विक्रम। अगले पॉइंट पे जाएंगे। मिशन चंद्रयान के रोवर का क्या नाम है? रोवर का नाम है सर प्रज्ञान। और यही अब हम लोग को इमेज भेजना शुरू करेगा। जब चंद्रयान 3 लैंड किया है तो रोवर को निकलने के लिए कुछ समय दिया गया, क्योंकि उसके लैंड करने पे वहां धूल उड़ी है, तो वो धूल उस कैमरे पे जाके ना जम जाए, इसलिए उसको थोड़ा सा रोका गया है। अगले पॉइंट पे जाएंगे। चंद्रयान 3 के लैंडर और रोवर का मिशन जीवन एक चंद्र दिवस, यह पृथ्वी के कितने दिनों के बराबर होता है? मतलब एक चंद्र दिवस कितने दिनों के बराबर होता है? तो सर यहां पे आपके 14 दिनों के बराबर। भारत ने चंद्रयान 3 लॉन्च से पहले आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर किया। आर्टेमिस समझौता, एक्चुअली आर्टेमिस समझौता मेरे भाई वो समझौता होता है जिसके माध्यम से चंद्रमा पे आप गतिविधियां करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय कानून के अंतर्गत आ जाते हैं। तो इसका राइट आंसर है 2020। तो पूछ सकता है आर्टेमिस समझौता किससे संबंधित है? चंद्रमा से संबंधित है। चंद्र चंद्रमा की शांतिपूर्ण मानव और रोबोटिक खोज के उद्देश्य से किसके नेतृत्व में आर्टेमिस समझौते को शुरू किया गया था? सर इस आर्टेमिस समझौते को लीड किया है आपके अमेरिका ने, ठीक है ना, लीड किया है आपके अमेरिका ने। अगला पॉइंट, नासा ने। आज नासा की निगाह, नासा के हेड बिल नेल्सन की निगाह भी भारतीय इस आर्टेमिस समझौते के अंतर्गत हुए चंद्रयान 3 के लॉन्चिंग पे थी। अगला पॉइंट, आर्टेमिस समझौता निम्न में से किसकी शांतिपूर्ण खोज से संबंधित है? सर चंद्रमा की, ठीक है ना। अगला पॉइंट, चंद्रयान 3 के लैंडर को कहां उतारना सबसे कठिन काम है, बताइए। तो चंद्रयान 3 के लैंडर को डी ऑप्शन, चांद के दक्षिणी ध्रुव के पास, लेकिन भारत ने यह भी कर दिखाया, भारत ने यह भी कर दिखाया। अगला पॉइंट, यदि चंद्रयान 3 चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतर जाता है, सर उतर गया, अब हम ये कहेंगे उतर गया, ठीक है ना। क्वेश्चन बनाते समय ये नहीं उतरा था, लेकिन अब तो उतर गया, तो यह उपलब्धि हासिल करने वाला भारत कौन सा देश बन जाएगा? सर निश्चित तौर पे भारत पहला देश बन गया। अब लिखो भैया सब लोग जय हिंद, ठीक है ना, बन गया, बन क्या जाएगा, बन गया, ये लो बन गया। बहुत प्राउड मोमेंट महसूस हो रहा है यार, सच बताओ, पढ़ तुम लोग रहो और मेरे एकदम गूज बम वाली स्थिति है कि बन गया, अब क्या इधर उधर की बात। आइए अगला क्वेश्चन, मिशन चंद्रयान की थीम क्या है, बताओ। मिशन चंद्रयान की थीम क्या है? मिशन चंद्रयान की थीम है चंद्रमा का विज्ञान। और आज जब चंद्रयान 3 वहां पहुंचा तो एक लाइन बोली गई कि we are on the moon, ISRO chief के द्वारा बोली गई कि हम चंद्रमा पर हैं। ये टैग लाइन बनेगी, देख लेना तुम लोग। अगला पॉइंट, चंद्रयान 3 मिशन के परियोजना के निदेशक कौन है? बताओ, चंद्रयान 3 परियोजना के निदेशक कौन है? निदेशक है सर पी वीर मुथेवेल, ठीक है ना। आज का the 10 minute show 20 मिनट हो जाए तो बुरा मत मानना, आराम आराम से पढ़ो, देश की विजय की बात है, अच्छा लगेगा पढ़ाते समय भी। ये इन व्यक्ति का बहुत बड़ा हाथ है परियोजना के डायरेक्टर के रूप में। एक बार आप इनको देख लीजिए, ये है परियोजना के डायरेक्टर जी, ठीक है ना, परियोजना के डायरेक्टर जी। अगले पॉइंट पे आते हैं, चंद्रयान 1 मिशन के परियोजना निदेशक मली मयिलसामी अन्नादुरई हैं। चंद्रयान 2 मिशन के परियोजना निदेशक एम वनिता थी और चंद्रयान 3 मिशन के परियोजना निदेशक पी वीरू मुथेवेल हैं, ठीक है ना, वीरू मुथेवेल हैं। अगला पॉइंट, चंद्रयान 3 मिशन को निम्न में से किसकी अध्यक्षता में लॉन्च किया जा रहा है, बताइएगा। चंद्रयान 3 मिशन को सर ये किसकी अध्यक्षता? सोमनाथ जी की है। देखो डायरेक्टर वीर वीर मुथुवेल थे, लेकिन अध्यक्ष कौन है? जो इसरो के खुद के चीफ हैं, एस सोमनाथ जी, ठीक है ना। ऐसे अगला पॉइंट पे आएंगे तो ये हैं एस सोमनाथ जी, भारत के अब सबसे जाने माने चेहरों में से एक। चंद्रयान 3 मिशन के सफलतापूर्वक चंद्रमा पर उतरने पर यह उपलब्धि हासिल करने वाला भारत कौन सा देश बन गया, बताइए, भारत कौन सा? अब देखो सर वही बात है, चौथा, इसमें दक्षिणी ध्रुव की बात नहीं किया ना, दक्षिणी ध्रुव की बात, दक्षिणी ध्रुव का भारत पहला देश बना है। और जल्दबाजी में तुम लोग पहला टिक करके गलत करोगे। इसमें कहां लिखा है दक्षिणी ध्रुव? चौथा देश भारत बना है। सही पॉइंट याद दिला रहा हूं ना लल्ला, जब दक्षिणी ध्रुव आएगा तब तुमको वन टिक करना है, नहीं तो नहीं टिक करना है तुमको इस पे। अगले पॉइंट पे आएंगे, अभी तक कितने देश चंद्रमा पर सफलतापूर्वक पहुंचने में कामयाब हुए हैं? सर आंसर तो आप तीन लगाएंगे, लेकिन अब नहीं गुरुजी, अब इसको काटिए, अब लाइए चार, चार देश, चार देश। अब इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा सर? सी। सच है कि नहीं? अब राइट आंसर सी हो गया। अगला, तो अब पहुंच गए हम लोग ऐसे, यही तीन ठो पहुंचे थे, रूस पहुंचा था, चीन पहुंचा था, अमेरिका पहुंचा था। अब मैं क्या करूं, यहां लिखूंगा भारत है, इन सबसे ऊपर रहेगा अपना देश। ये मजा आ गया, ये तीन लोग को लगा तो यही तीर मार सकते हैं, भारत वाले तीर मारे पलट गए, तरीका ऐसा का तैसा। ठीक है, अगला पॉइंट आ जाओ। निम्न में से किसे मून मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है? बताओ, मून मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? मून मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है डी ऑप्शन, मईलासामी अन्नादुरई को मून मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। ठीक है ना, ये है moon man of India. Screenshot ले लो, बहुत जरूरी ये है। अगला पॉइंट, chandrayaan 3 मिशन को कितनी लागत के साथ तैयार किया गया? एग्जाम में एक क्वेश्चन इससे बनेगा, ठीक है ना, और इसकी पूरी पीडीएफ आपको अड्डा के ऐप पर मिलेगी। अड्डा का ऐप आप वहां देखो, लिंक लगा है, डाउनलोड कर लो। और अड्डा का ऐप डाउनलोड करने के बाद मैं बता दूंगा कि पीडीएफ वहां पे आपको कहां मिलेगी। सर ये कई बॉलीवुड की मूवी भी इससे महंगी बनी है। अगला पॉइंट, chandrayaan 3 मिशन के चंद्रमा पर पहुंचने का अनुमानित समय क्या है? ठीक है ना सर, अब ये क्वेश्चन पुराना हो गया, ये वाला आप बदल दीजिए सर। अनुमानित समय था सर 23 से 24 अगस्त, और सर 23 अगस्त छह बजकर के चार मिनट पर हम लोग पहुंच गए हैं आपके कहां, चंद्रमा पे। 23 अगस्त छह बज के चार मिनट पे। अगला पॉइंट पे आएंगे, इसरो ने chandrayaan 3 मिशन के कौन से तीन मुख्य उद्देश्य निर्धारित किए थे? कौन से तीन मुख्य उद्देश्य निर्धारित किए थे सर? तीन मुख्य उद्देश्य थे सभी। देखो, चंद्रमा पर रोवर की घूमने की क्षमता, अच्छा अभी रोवर उससे बाहर नहीं निकला है, एक दो घंटे बाद निकलने की बात हुई है। वैज्ञानिकों के लिए रिसर्च का मौका, सॉफ्ट लैंडिंग अब हो चुका है। ये तीन चैलेंजेस थे। चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितना होता है बताइएगा? चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा मेरे भाई ये होता है एक बटा छह, क्लियर है ना, वन अपॉन सिक्स होता है। अगले पॉइंट पे जाएंगे, चांद पर कदम रखने वाला पहला इंसान कौन था? अब बोलो चांद के पार चलो भैया, यार भारत की आज बात है, लाइक नहीं करोगे तो क्या करोगे? आज चैनल तो कम से कम सब लोग सब्सक्राइब कर लो यार, मतलब एक बार देख लो खुद कितने लोग लाइव और लाइक क्या चल रहा है। तो यार एक बार चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब तो करिए। राइट आंसर ए। और अगर अभी यहां पे 6000 प्लस लाइक हो गए, मैं बता रहा हूं अभी मैं आपके लिए चंद, चंद्रयान 2, चंद्रयान 3 और चंद्रयान 3 का पूरा थियरी यहां पढ़ा दूंगा, भले the 10 minute show चल रहा है, ठीक है ना। नील आर्मस्ट्रांग अपोलो 11, ठीक है ना, अपोलो 11। बताओ क्या है, पढ़ने का मन है कि सर चंद्रमा का आज chandrayaan 3 का सर थियरी भी पढ़ा दो।
अगर आप कहेंगे सर थियरी भी पढ़ा दो तो आपको लिखना होगा सी थ्री, ठीक है ना, चंद्रयान 3 का सर पूरा थियरी भी समझा दीजिए, क्योंकि हो सकता है अगर इन ऑब्जेक्टिव के बाहर से क्वेश्चन आया तो क्या करेंगे। तो अगर आप लोग की इच्छा हो तो मैं ये भी अभी एमसीक्यू करवा दे रहा हूं, करीब 35 एमसीक्यू हैं, और 35 एमसीक्यू करवाने के बाद आप लोग कमेंट करिएगा सी थ्री, तो मैं इसका पूरा इतना अच्छा पीपीटी इसकी तैयार किया हूं, तुम भी कहोगे सर गुरुजी मान गए। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहां स्थित है? आंध्र प्रदेश में, ठीक है ना। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहां स्थित है? आंध्र प्रदेश में। रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है मेरे लल्ला? मैं लिख करके बता दूं यह क्वेश्चन, जैसे birdman of India Salim Ali, rocket man ये कहा जाता है बी ऑप्शन रितु कर, कराधिल को, ठीक है ना, कारीधल को। स्क्रीनशॉट ले लो, पूछ देगा, बहुत इंपॉर्टेंट चल रहा है। अगला पॉइंट आपके स्क्रीन पे ये है रितु कराधिल जी। अगला पॉइंट आएंगे, रॉकेट मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? आंसर करो, आंसर करो, रॉकेट मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? <clears throat> जल्दी से आंसर करो, हम तुम लोग के लिए पीपीटी की व्यवस्था कर दे तुरंत। अब आज यार, आज भारत का दिन है यार, अगर आज नहीं तो कब? गुरुजी अभी नहीं तो कभी नहीं, सही कह रहे हैं कि नहीं सर? इसका राइट आंसर है आपके ए ऑप्शन के सिवान, ठीक है ना, के सिवान को कहा जाता है। अगले पॉइंट पे आएंगे लल्ला, अगले पॉइंट पे आएंगे। चंद्रमा के वर्णन की विद्या को क्या कहा जाता है? मात्र 35 क्वेश्चन हो जाए फिर इसकी पूरी थियरी समझा दूंगा। ए ऑप्शन सेलेनोलॉजी, चंद्रमा के वर्णन की विद्या के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सेलेनोलॉजी। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का मुख्यालय कहां पे है? इसरो का मुख्यालय कहां पर है? इसरो का मुख्यालय मेरे लल्ला बेंगलुरु में, ठीक है ना, बेंगलुरु। ये स्टैटिक के क्वेश्चन है, मैं पढ़ाऊंगा तो करंट स्टैटिक सब कवर आपका कराऊंगा। वर्तमान में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र के अध्यक्ष कौन कौन हैं? वर्तमान में अध्यक्ष है एस सोमनाथ जी, ठीक है ना, एस सोमनाथ जी हैं वर्तमान में अध्यक्ष। अगला पॉइंट, इसरो के संस्थापक फाउंडर कौन है इसरो के? बताइएगा, इसरो के संस्थापक कौन है? एक बार सब लोग, अगर ये 6000 लाइक पहुंच गया तो मैं लिख करके देता हूं दोस्त, ऐसी ऐसी बातें आज चंद्रयान 3 में बता दूंगा, तुम मोहल्ले शहर गांव किसी को भी चंद्रयान 3 डिटेल में समझा दोगे। और एक क्वेश्चन आपके पेपर में रहेगा, मैं 35वां क्वेश्चन अंतिम क्वेश्चन पे आ रहा हूं, लेकिन आप ये बताएंगे कि सर क्या करना है। एक बार सब लोग शेयर कर रहे हो? बताओ कि हां सर सब लोग एक बार सेशन को शेयर कर रहे हैं, तो आ जाओ देख लेते हैं। एक बार सब लोग सी थ्री लिख दो, मैं मान जाऊंगा कि yes sir we are ready for theory portion, concept के लिए भी हम लोग रेडी हैं। 10 मिनट लूंगा आपका मैं। चलिए आइए, तो मैं आ, भरोसा करता हूं कि तुम लोग लाइक बढ़ा दोगे, चैनल सब्सक्राइब कर लोगे सब लोग, ठीक है ना। तो आ जाओ यहां पे इसको हटाते हैं, ये 35 क्वेश्चन समाप्त हुआ। अब आ जाओ, तुम्हारे लिए मैं कर देता हूं chandrayaan 3 की जो वो वाला पोर्शन है लल्ला, थियरी वाला पोर्शन जरा समझना, ठीक है ना। थियरी वाला पोर्शन ये आपको थोड़ा सा मैं समझाना चाहूंगा, ठीक है ना। हाँ, अब आ जाओ chandrayaan 3 का थियरी पोर्शन। सब लोग रेडी, एक्साइटेड हो ना? आओ, chandrayaan 3 ने चंद्रमा की कुछ अनोखी तस्वीर भेज दी है, वह भी मैं आपको दिखा दूंगा कि कौन कौन सी तस्वीरें आई, लेकिन उससे पहले chandrayaan 3 की विशेषता देखते हैं। सर इसका कोई ऑर्बिटर नहीं है। दूसरा पॉइंट, लैंडर का नाम विक्रम, रोवर का नाम प्रज्ञान है। अभी देखना कि इसका जब कंपैरिजन करूंगा तुम्हें कितना अच्छा लगेगा। यह पहला चंद्रयान है जो दक्षिणी ध्रुव पर उतर गया, ठीक है ना। यह पहला चंद्रयान है सर जो दक्षिणी ध्रुव पर उतर गया है, ठीक है ना, उतर गया। अब क्या उतरेगा? उतर गया, बोलो जय हिंद, ठीक है ना। अगला पॉइंट, चंद्रयान के तीन भाग हैं। कौन कौन से तीन भाग हैं? चांद की सतह पर रोवर की सॉफ्ट लैंडिंग हो गया sir, we have done it, बोलो जय हिंद। दूसरा दूसरा काम इसका क्या है सर? चांद की सतह पर रोवर का चलना। अब से कुछ मिनट बाद ये रोवर जो है अभी वहां पे जो उतरा है ना, वो धीरे धीरे वो बाहर निकले, क्योंकि वहां धूल उड़ी हुई है। इसरो ने जो न्यूज दिया, अगर धूल कैमरे पे गया तो समस्या होगा, इसलिए अब रोवर थोड़ी ही देर बाद बाहर आएगा, वो ऑफिशियल वेबसाइट पे हम लोग देख पाएंगे। प्रमुख वैज्ञानिक, अब जब रोवर बाहर आ जाएगा तो प्रमुख वैज्ञानिक परीक्षण करना। chandrayaan 3 के आपके तीन मुख्य भाग हैं। पहला कौन सा है सर? प्रोपोल्सन। यह अंतरिक्ष यान को कक्षा में ले जाने में मदद करता है। इसी से उड़ के गया था ना? हाँ सर, इसी से उड़ा था। लैंडर, यह रोवर को चंद्रमा तक ले जाएगा, लैंडर के अंदर होगा रोवर। ये जो डिब्बा टाइप का तुम देख रहे हो ना, ये डिब्बा टाइप, इसी के अंदर बैठा हुआ है अपना रोवर। यही अब थोड़ी देर में निकलेगा। रोवर क्या है सर? अब तो ये पहुंच गया। रोवर छह टायरों वाला एक रोबोट है, वो धड़ाधड़ उसमें से निकलेगा और जानकारी इकट्ठा करने लगे, मार फोटो खींच खींच के दे देगा। अगला पॉइंट देखो, chandrayaan 3 उपकरण का संक्षिप्त विवरण। सर सॉफ्ट लैंडिंग, गति कम करके सतह पर सुरक्षित उतर चुका है, उसे सॉफ्ट लैंडिंग कहा जाता है। हार्ड लैंडिंग, धम्म से उतरा था चंद्रयान 2, टूट पाट गया था। अगला पॉइंट, chandrayaan 3 चंद्रयान 2 से क्यों है बेहतर, ठीक है ना, क्यों है बेहतर जानना चाहोगे सब लोग कि सर क्यों है chandrayaan 3 चंद्रयान 2 से बेहतर, क्यों हुआ यह सक्सेसफुल? जरा देखो, चंद्रयान 2 किसी भी प्रकार से खतरे से बचाने के लिए मात्र एक कैमरा लगा था, और क्यों सक्सेसफुल हो गया chandrayaan 3? किसी भी प्रकार से खतरे से बचाने के लिए दो कैमरे इसमें लगे हुए थे। वो बता देता कि गलत जगह उतर रहे हो भैया, गलत जगह उतर रहे हो। पिछली बार वाला बस ऊपर कैमरा लगा था, इस बार नीचे भी कैमरा लगा था। तो जब उतर रहा था तो देख लिया कि भैया कहीं बर्फ वर्फ तो नहीं है, खाई वाई तो नहीं है, गड्ढा उड्ढा तो नहीं है, बच गया अपना। अगला पॉइंट आ जाओ, चंद्रयान 2 चांद से दूरी बताने के लिए कोई मीटर नहीं लगा था।
पता नहीं क्या व्यवस्था थी। खैर, चंद्रयान 3 इस कार्य के लिए मेजर डॉपलर वेलोसिटी मीटर लगा था। लास्ट में जब लॉन्चिंग हो रही थी तो तुम लोग ध्यान दिए थे, बता रहा था अब 65 मीटर दूर है, अब 50 मीटर दूर है, अब 30 मीटर दूर है, अब 20 मीटर दूर, और ये उतरा चंद्रयान 3। किसकी वजह से पता चला? मेजर डॉपलर वेलोसिटी की वजह से पता चला। चंद्रयान 2 कोई एंटीना नहीं लगे होने के कारण लैंडिंग का डेटा ही नहीं मिल पा रहा था, जबकि चंद्रयान 3 में टीटीसी नामक का एंटीना लगा था जिससे लैंडिंग डेटा प्राप्त होगा, ठीक है ना। अब जैसे ही रोवर बाहर निकलेगा, इसके बाहर निकलेगा, पूरा डेटा धड़ाधड़ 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 देना शुरू कर देगा, ठीक है ना। अगला पॉइंट देखो, चंद्रयान 2 क्यों फेल हो गया था सर? इसमें एक सोलर पैनल लगा था, जबकि चंद्रयान 3 में यह चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के कहीं भी मूव करे, इसमें चारों ओर सोलर पैनल लगा है। सोलर पैनल से क्या होगा कि चंद्रमा के तीन साइड जब अंधेरा रहेगा और सूर्य जिस भी एक साइड रहेगा, वहां से चंद्रयान 3 रोवर को क्या मिलता रहेगा? एनर्जी मिलता रहेगा। जबकि चंद्रयान 2 में एक ही सोलर पैनल लगा था और यहां पे देखो चारों ओर सोलर पैनल लगा हुआ है। इस वजह से भी चंद्रयान 3 के सक्सेसफुल होने की सबसे बड़ी उम्मीद थी। और चंद्रयान 2 साधारण टूल्स के माध्यम से प्रक्षेपण किया गया था, लेकिन जो सबसे बड़ी विशेषता थी चंद्रयान 2 3 की, वो थी सर एआई टूल का प्रयोग किया गया था, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग किया गया है चंद्रयान 3 में। भाई सब लोग को लिखना है भारत माता की जय, सबको एक बार लिखना है। अच्छा, ये तो चंद्रयान 2 और चंद्रयान 3 की बात हो गई। अब एक जरा मजे की बात कर लिया जाए। आप कहेंगे क्या सर, लल्ला मेरा ना दोस्त ना चांद की तरह सुंदर है, तो देखिए चंद्रयान द्वारा भेजी गई छवि नंबर 1, क्या भेजा है चंद्रयान ने, जो पहली। लेकिन उससे पहले मैं इसका एक आपको क्रमिक डेटा भी बता देता हूं जो आपके लिए जरूरी बनेगा। पहले वो क्रमिक डेटा सुन लो। क्रमिक डेटा 14 जुलाई 2023 को LVM3 मार्क 4 व्हीकल के द्वारा इसे चंद्रयान 3 को लॉन्च किया गया था। यह 14 जुलाई की बात है। सर 1 अगस्त को ये spacecraft inserted into the trans lunar area, मतलब 1 अगस्त को ये ट्रांस लूनर एरिया में गया था। क्रिटिकल पॉइंट्स हैं ये। 5 अगस्त को Chandrayaan 3 successfully inserted into the lunar orbit. 5 अगस्त को यह चंद्रमा वाले, जैसे नहीं lunar eclipse, solar eclipse, lunar eclipse आप चंद्र ग्रहण को कहते हो, तो यह लूनर ऑर्बिट में 5 अगस्त को एंट्री कर गया। 17 अगस्त को क्या हुआ था Chandrayaan 3 lander module successfully separated from the propulsion module. जो प्रोपल्शन उसको ऊपर लेके जा रहा था वो नीचे की तरफ आ गया और लैंडर आगे की तरफ बढ़ गया था। और फिर 23 अगस्त को Chandrayaan 3 set to land on the moon. और वो टाइम कब आया सर? छह बजकर के चार मिनट पे वो ऐतिहासिक पल आया जब हम भारतीयों ने गर्व से सीना ऊंचा किया और बोला जय हिंद, जय हिंद बोला ना, इस तरीके से। अब आ जाओ भैया सर, जो इमेज भेजी है, जरा दिखाइए। कितने लोग कितने लोग एक्साइटेड हो इमेज देखने के लिए, बता दे कौन कौन सी इमेज भेजी है। पहले एक बार एक बार यार भारत माता की जय का नारा लगाओ, उसके बाद ठीक है ना। आइए इमेज देखते हैं। इमेज नंबर जो पहली है, ये तो टू मैं झूठे लिख दिया हूं, वन है अभी, ठीक है ना। ये वाला, ये उसने भेजा इमेज नंबर वन। भैया वहां तो अंधेरा है ना। ये इमेज उसने 14 अगस्त को ही भेज दी थी कि हम बहुत नजदीक पहुंच चुके हैं। फिर उसके बाद उसने इमेज नंबर 17 अगस्त को दूसरी इमेज भेजी थी कि हम एकदम लूनर ऑर्बिट के करीब आ गए हैं और ये उबड़ खाबड़ सतह है, उबड़ खाबड़ सतह जो है, हम लूनर ऑर्बिट के करीब आ गए हैं, ठीक है ना। बहुत बड़े बड़े गड्ढे दिखे थे, तो जो मेजर डॉपलर वेलोसिटी मीटर लगा था उससे यह तय हो गया कम से कम यहां तो नहीं उतारेंगे चांद को। इसीलिए आप लोग बीच में खबर सुने होंगे कि हो सकता है 23 अगस्त की जगह 27 अगस्त को लॉन्च कर दिया जाए, ऐसा एक खबर सुने थे, कुछ लोग सुने थे इसमें कि सर 23 अगस्त की जगह 27 अगस्त को लॉन्च होगा, सिर्फ इसलिए क्योंकि ये जो इमेज आई थी उसके हिसाब से यहां पे गड्ढे खाई थे, पानी के बड़े बड़े यूं कह लो समुंदर जैसे थे, हे, मतलब ये सारी चीजें थी। खैर ओवरऑल फिर जो चौथी नंबर की चंद्रयान ने छवि भेजी, ये भेजी तो उसने ऐसी थी लेकिन एग्जैक्ट वो ऐसी दिख रही है, इसरो के ऑफिशियल वेबसाइट से उठाई गई हैं, इसरो के। तो ये देखो गड्ढे, इनको ना घर के बगल में छोटा वाला गड्ढा मत समझना, ये कई हजार किलोमीटर के गड्ढे हैं, ये कई हजार किलोमीटर के गड्ढे हैं जो यहां पे आपको दिख रहे हैं। क्लियर है? तो ये था गड्ढा जो चंद्रयान 3 से जो नई इमेज आ रही है उसके ऊपर ये आपके गड्ढे चले गए, ठीक है ना। अगले पॉइंट पे जाते हैं। अब रेडी हो जाओ वो लोग जो लोग कहते हैं नहीं, पहले कहावत कही जाती थी चंदा मामा दूर के, अरे काहे का दूर के, भारत के नजदीक के। अब ये कहावत चरितार्थ नहीं सही लगती कि चंदा मामा दूर के, अरे चंदा मामा चंद्रयान के, इसरो के, भारत के। आइए देखते हैं चंद्रयान द्वारा भेजी गई छवि नंबर 4। अब हम लोग देखेंगे छवि नंबर 5। जो चंद्रयान ने छवि नंबर 5 भेजी, कितने लोग एक्साइटेड? एक बार यार सब लोग शेयर कर दो, एक बार से 8000 लोग यहां पे हम लोग लाइव हो जाएं और मैं आपको दिखा दूं कि पांचवी छवि कौन सी आई। पहले वो लोग कसम खा के बताओ जो लोग कहते थे मेरा दोस्त चांद की तरह है, दिखाएं तुम्हारे दोस्त का शकल यहां पे, सच सच बताओ कौन कौन कहता है मेरा दोस्त चांद की तरह है? कौन कौन ये गाना गाया गली में आज चांद निकला, आज सचमुच भारत की गली में चांद निकला है। आज इसीलिए हम व्हाइट टी शर्ट पहन के आए भैया, समझ रहे हो ना, आज भारत में चांद निकला है तो गली में आज चांद निकला, यहां रहा उसकी पांचवी में, यही है, ये इसरो की ऑफिशियल वेबसाइट से उठाई गई है, ठीक है ना। देख लो भैया अपने चांद के चेहरे पे क्या क्या है। अब इनको न्यूज चैनल वाले और कंपनी वाले कैठो पहुंचेंगे, ये क्रीम लगाइए चांद को चमकाइए, ये आ गया चांद का चेहरा, आया मजा, देख लिए यही है चांद।
आज तक मम्मी मम्मी हम लोग ऐसे, बेटा चंदा मामा, चंदा मामा, चंदा मामा कितने सुंदर हैं, चंदा मामा है ये अपने, ठीक है ना। खैर ओवरऑल ये एक अपना उपग्रह है। तो ये है चंदा मामा, इनकी जो लेटेस्ट तस्वीर भेजी गई है, ठीक है ना, जो इनकी लेटेस्ट तस्वीर भेजी गई है वो है चंदा मामा की। तो आज जो आप लोगों ने ये सारी छवि देखी, और उसी लेटेस्ट तस्वीर को अगर आप दूर से देखेंगे तो वो कुछ इस तरीके का दिखेगा, अगर उसी लेटेस्ट तस्वीर को आप जूम करके देखेंगे तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब हम लोग तो बहुत दूर है ना, हम लोग तो बहुत दूर है ना, तो हम लोग को तो वो दिखेगा नहीं। तो ये एकदम नजदीक देखो, इसमें पूरा जो इसरो की वेबसाइट पे दिया हुआ था, मैंने वो पूरा उठा करके आप लोगों के लिए रख दिया कि भैया देखो यही सब हिसाब किताब है चंदा मामा का, ठीक है ना, यही सब हिसाब किताब है। तो कैसा लगा तुम लोग को ये चंदा मामा जी के साथ मिलकर के, बताओ कैसा लगा? और जितने के जितने लोग यहां जुड़े हो, एक बार पांच मिनट में हम लोग क्या करेंगे, एक बार पांच मिनट में सारे पैंतीस क्वेश्चन दोहराएंगे। जितने लोग पढ़े थे वो भी, जितने लोग नहीं पढ़े थे वो भी। रेडी हो चंद्रयान 3 के ऊपर पैंतीस एमसीक्यू करने के लिए? पांच मिनट लूंगा, पैंतीस क्वेश्चन पढ़ाऊंगा, चंद्रयान 3 से नंबर भी दिलवा के जाऊंगा। पांच मिनट देने को रेडी हो सब लोग? यस सर, अगर रेडी हो तो बताओ। चलिए सर एक बार, एक बार यार शुरू करते हैं। रेडी हो ना? रेडी? आओ लो, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, जल्दी जल्दी करो, ठीक है, जल्दी जल्दी करो। पहला क्वेश्चन, चंद्रयान मिशन 3 को लॉन्च कब किया गया? थोड़ा सा तेजी से सर, chandrayaan 3 मिशन को लॉन्च किया गया था 14 जुलाई 2023 को, ठीक है ना, थोड़ा सा तेजी से इसको करेंगे, 14 जुलाई 2023 को। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, चंद्रयान 3 को किस रॉकेट की सहायता से लॉन्च किया गया था? सर चंद्रयान 3 को जीएसएलवी मार्क 3, इसको पीएसएलवी के नाम से भी पढ़ा जा रहा है। अगला क्वेश्चन, चंद्रयान 3 को किस अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया है? ठीक है ना, चंद्रयान 3 को किस अंतरिक्ष केंद्र से? सतीश धवन से। भैया अभी अभी करवाया हूं, कोई गलत नहीं करेगा। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र निम्न में से किस राज्य में स्थित है? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र आंध्र प्रदेश में स्थित है, आंध्र प्रदेश में, ठीक है ना। और चंद्रयान 3 अभियान भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन है? सर भारत का तीसरा। यार एक बात बताएं, बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं, देखो तुम देखो, पहले सुनो, ये क्वेश्चन ही ले लो ना, मैं एक बार करा चुका हूं, मैं जबरदस्ती नहीं, एक बार मैं ये करा चुका हूं, रोक दो, रोक देता हूं। अड्डा के ऐप को डाउनलोड कर लो सब लोग। देखो ये अड्डा का ऐप है, लिंक लगी हुई है चैट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक लगी हुई है। अब मैं बता दूं इसकी पीडीएफ कहां मिलेगी, रात में 9 बजे इसकी पूरी पीडीएफ दूंगा, रात में 9 बजे इसकी पीडीएफ दूंगा। कहां पे? या अभी दे दूंगा यार, छोड़ो अभी दे दूंगा, लेकिन सर कैसे? अड्डा के ऐप की लिंक दी हुई है, ऐप डाउनलोड करो। आप कहोगे हाँ सर डाउनलोड कर लेंगे। ऐप डाउनलोड करने के बाद जब आप अड्डा का ऐप ऐसे ओपन करोगे, आपके मोबाइल में अड्डा का जब ऐप ओपन होगा, यहां पे लिखा रहेगा लल्ला एक शब्द कम्युनिटी, ठीक है ना, कम्युनिटी, कम्युनिटी लिखा रहेगा यहां पे, ठीक है। इस पे जब क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल की स्क्रीन खुलेगी और यहां पे लिखा रहेगा एक्सप्लोर, ठीक है ना, एक्सप्लोर ग्रुप, यहां पे लिखा रहेगा एक्सप्लोर ग्रुप, ठीक है, एक्सप्लोर ग्रुप लिखा रहेगा। और जब इसके ऊपर क्लिक करोगे तो तीसरा स्क्रीन खुलेगा, वहां पे हम कहीं आपको ऐसे दिखेंगे, सामने लिखा होगा current affair by Ashutosh sir. वहां पे दो बॉक्स होंगे, एक होगा फॉलो का और एक होगा पीडीएफ डाउनलोड का। फॉलो कर लेना, पीडीएफ दे दूंगा। एक बार फिर से सुन लो, दिए गए लिंक से अड्डा का ऐप डाउनलोड करो। सब लोग पहले डाउनलोड करके मुझे वन लिख दो कि यस सर डाउनलोड हो गया, वन लिख दिया हमने। ईमानदारी से डाउनलोड कर लो सब लोग, सारे क्वेश्चन सारे थियरी वहां दे दूंगा, एक से दो नंबर कंफर्म है। डाउनलोड करने के बाद आपको बता दूं, अड्डा का ऐप जब आप मोबाइल में डाउनलोड करेंगे, वो दिए गए लिंक से जो चैट बॉक्स में लगा है या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लगा है, उस पे लिंक पे आशुतोष त्रिपाठी लिखा होना जरूरी है। आप डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद जब आप ऐप को खोलेंगे तो यहां पे कम्युनिटी बना होगा। क्या लिखा होगा सर यहां पे? कम्युनिटी। इस कम्युनिटी पे क्लिक करोगे तो दूसरी स्क्रीन खुलेगी, यहां पे लिखा होगा एक्सप्लोर ग्रुप, यहां पे लिखा होगा एक्सप्लोर ग्रुप। और एक्सप्लोर ग्रुप पे जाने के बाद यहां पे देखोगे तो लिखा होगा current affair GS by Ashutosh sir, current affair GS by Ashutosh sir. यहां फॉलो का ऑप्शन होगा, यहां डाउनलोड का ऑप्शन होगा, फॉलो कर लीजिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है ना। चैनल को एक बार सभी के सभी मेरे दोस्त सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जब आप एक बार चैनल सब्सक्राइब कर लेते हैं ना, हमारे साथ आप जुड़ जाते हैं। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मैं आपके लिए डेली सुबह आठ बजे करंट अफेयर की क्लास लेकर के आता हूं। डेली सुबह आठ बजे करंट अफेयर। और कल की करंट अफेयर 24 तारीख से लेकर के 31 अगस्त तक का करंट अफेयर, 24 अगस्त को जनवरी पढ़ाऊंगा, 25 अगस्त को पूरा फरवरी, 26 अगस्त को पूरा मार्च, ऐसे करते करते 31 अगस्त तक पिछले आठ महीने का करंट अफेयर पढ़ा दूंगा। और कल शाम सात बजे, कल शाम सात बजे आपके लिए स्टैटिक जीके का मैराथन क्लास है, मैं पढ़ाऊंगा कल शाम सात बजे, ठीक है ना। थैंक यू सो मच, अपना ध्यान दीजिएगा, अपनों का ध्यान दीजिएगा, धन्यवाद, टाटा, बाय बाय, नमस्कार। अड्डा के साथ अपना प्यार बनाए रखिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद मेरे दोस्तों, धन्यवाद।